इस मकाम पर मैं चाहता हूँ कि इस मुशायरे को बावेकार बनाए कि हस्ते हस्ते चलता है अंगारों पर दुनिया वाले समझ रहे हैं पागल है कैसे मैं समझाऊं इन नादानों को मेरे सर पे मेरी मा का आचल है इस वक्त अपने सर पे अपनी मा का आचल लेकर पुरी दुनिया का सफर कर रहा है एक खुबसूरत आवाद शाह खालिस से में गुदारिश कर रहा हूँ कि महबत का नया अंदास पैदा कर लिया मैंने लिया मैंने पूर्दोर तालियों ते इस्तिक्बाल कीजिए शाह खालिस साब से मैं गुदारिश कर रहा हूं दोस्तो जब मैं नाथ के लिए माइट पर आया था बहुत ही अच्छा माहौल आपने दिया था आपने पजिराई की मेरे मेरी नाते पाक की और मेरी वही होसला दीजिएगा मुझे जैसे आपने नाते पाक मैं मुझे नवादा बाह। मैं गदल का मतला पेश करता हूं माशालला नौजवानों की तादाद काफी है तो मैं इनकी खुसुसी तबज़ चाँगा है मतला पेश करता हूं जी बाए पेशकर यसा जितने भी हजरात मौझूद हैं मैं इनको शरीक करता हूं इजादत लेता ह। जी बाए पेशकर है हमा तन्गोश हैं हम लोग अ ऐ हुसन तरह दार घन गैसों वाले क्या बात है शाहारी साहब अच्छा इस रहे हैं ज़रा था जुड के सुनेगा पेश करता हम लाएं ऐ हुसन तरहदार गनेगे सोवाले गनेगे सोवाले ऐ हुसन तरहदार गनेगे सोवाले ऐ हुसन तरहदार गनेगे सोवाले ऐ दीदो दिल जानो जिगर तेरे हवाले अरे शाह्णार जिन्दाबाद जिन्दाबाद बहुत शुक्रिया अरे अच्छा मतलब है देश करता हम लाएं ऐ हुसन तरहदार गने के सोवाले गने इस आए हुसन तरहदार गने के सोवाले आई हुसन तरादार गने के सुवाले आई दीदों दिल जान वजिगर तेरे हवाले आई हुसन तरादार गने के सुवाले गने गेसों वाले तेरा फूल सा चेहरण फिरता है निकाहों में तेरा फूल सा चेहरा पिरता है निगाहों में तेरा फूल सा छेहरा दिल बातों ही बातों में मेरा चीनने वाले दिल बातों ही बातों में देखिए मैं बता अच्छा है आप दिल जमय के साथ एक मिनट मेरी बास सुन ले वो पेंच पर है नॉट बॉल पर लगा हुआ है वो खुल नहीं पाएगा इसलिए यह मुशा है जो चीज़ आपको देखना है ना वो तो सामने है यह उदर देखिए आप मैं शेर पिश करता हम लादा हमाय को शाख खालिद साब आप भी अलहम्दुल्लद किसी से कम नहीं है खुबसूरत आप भी शाख खालिद पर भी आप लोग नदर कीजिएगा नहीं भाईयों की मुखबत साथ है पिश करता हम लादा हमाय ऐ हुसन तरहदार घने गेसों वाले फिरता है निगाहों में तेरा फूल सा चहरा फिरता है निगाहों में तेरा फूल सा चहरा दिल बातों ही बातों में मेरा जीनने वाले ए हुसन तरहदार घने केसों वाले हर एक पे करता है जो अंगोष्ट नुमाई जो अंगोष्ट नुमाई दोस्तों दो कोड़ी का एक शक्स हमारे आका की शान में गुस्तागी किया हमारे आका की शान में उंगली उठाया शायद उन्हें ये पता नहीं उसे ये पता नहीं कि हमारे आका जब उंगली उठाते हैं तो चांद के दो टुकड़े हो जाते हैं हमारे आका जब इशारा करते हैं तो डूबा हुआ सूरज पलट कराता है मैं एक शेर पेश करता हूँ जरूरी नहीं कि मैं तीर और तलवार की बात करूँ बड़े भाई अलताब जिया सहाब जैसे शायर मौजूद हो तो मेरी हिम्मत नहीं लेकिन मैं घजल पढ़ रहा हूँ अगर शेर पढ़ रहा हूँ तो मैं अपने तमामी साहबान की दौाई लेते हूँ एँ हुसन तरह दार घने के सुवाले हर एक पे करता है जो अंगोष्ट नुमाई हर एक पे करता है जो अंगोष्ट नुमाई वो अपने को किरतार के आईने में ढाले वो अपने को किरतार के आईने में ढाले हर एक पे करता है जो अंगोष्ट नुमाई वो अपने को किरतार के आईने में ढाले और जो अपने को किरतार के आईने में ढाले और जो हदरात को दिदार करने में थोड़ा ये आड़ पड़ रहा है तो मैं एक शेर पेश करता हूँ बस इसको जी आप इसको चिलमन समझ के आप शेर मुलादा आप क्या बात है बाब और इधर के जानीब ते इधर के मुले थे भी आवाए असा न लगे कि ये सिर्फ आलिमों की सफ यहां पर लगी हुई है यहां पर ऐसा लगे कि नौजवान बैठे हुए हैं भुद्पूर नौजवान भी बैठे हुए जैसे पूरा पिंडार पुरे लोग इस वक्त बेद हैं अगला शेर पेश करता हूं उलादा हमाए मज़े लीजेगा अस्ताद बहुतरम अता उल्ला भुद्पूर ने तरह मतार हैं गनेगे सुवाले गनेगे सुवाले गनेगे सुवाले हो गर्द से धूमिलना कहीं चांद सा चेहरा कहीं चांद सा चेहरा कहीं चांद सा चेहरा हो गर्द से दो मिलना कही चांद सा चेहरा हो गर्द से दो मिलना कही चांद सा चेहरा इस चांद को जल्फों की घटाओं में छुपा ले इस चांद को अरे बाबा जिन्दा बाबा जिन्दा बाब इस शेर को दोबारा पढ़ देंगे तो मेरे लिए नवादी चोगी यार भाई बाई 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 अरे दोस्तों पायोत इस्तिक्बाल करें तालियोत इस्तिक्बाल करें घुप्रों शायरी ये इल्यास खान फॉन्डेशन का मुशार है और ये काम्याब तरी शायर आपके दर इस चाद को जल्फों की घटाओं में छुपा ले इस चाद को जल्फों की घटाओं में छुपा ले घटाओं में छुपा ले खालिद न भरसा कभी उन लोगों पे करना खालिद न भरसा कभी उन लोगों पे करना खालिद न बड़ाता कभी उन लोगों पे करना जो तन के तो उजले हैं मगर मन के हैं काले जो तन के तो यह तरीका नहीं है अगर मुशारा कामियाब है शायर कामियाब है शायरी कामियाब है तो हमारा फर्द बनता है कि पूर्दो तालियों से इस्तिक्बाल करें कमेटी का इलियाद खान सहाब का मौतम अर्शद खान सहाब का उसी के साथ ततलब दुल दूस्तों फैसलीम भाई स्विद्याचित है अपनी दूराओं से नवादा मैं फिर से ये शेर्ड पेश करता हूँ इजाज़त है इधर वाले लोक तो उजह लगता है अन्हें आख दी है कान भी दिया है इधर वाले इधर लोग याद कर रहे हैं आप पढ़ रहे हैं आप पढ़ रहे हैं तो यह याद कर दाइना वादू मजबूत होना चीए मैं पेश करता हूं लाला मैं के फिरता है निगाहों में तेरा फूल सा आरिज तेरा फूल सा चेहरा तेरा फूल सा आरिजें खालिद न बरौसा कभी उन लोगों पे करना जो तन के तो उजले हैं मगर मन के हैं काले जो तन के तो उजले हैं मगर मन के हैं काले बहुत अच्छे भाई बाई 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 बिल्कुल ताजा पेश करता हूं हम लादा आप मैं पागल की तरा मैं भटकता हूं तेरे प्यार में पागल की तरा मैं भटकता हूं तेरे प्यार में पागल की तरा मैं भटकता हूं तेरे प्यार में पागल की तरा मैं भटकता हूं तेरे प्यार में पागल की तरा अपनी आखों में लगा ले मुझे काजल की तरा काजल की तरा हूं भटकता हूं तरे प्यायर में पागल की तरा भाई माशाला बहुत अच्छी निजामत आज कर रहे हैं बहुत बिल्कुल मुड में कर रहे हैं पूरी पूरी जिमेदारी के साथ कर रहे हैं शायद मुझे यह समझ में आ रहा है कि अलताफ भाई क्लोज में शायद उनका खौब या उनका डर तो नहीं है अरे नहीं मेरे भा आया मुझे अपनी दुआओं से नवादा चाचा को बहुत धेर सारी मुबाद बार मुबारकबाद मेरी तरफ से नौजवानों सुनिये का अगला शेर पेश करता हूँ ताप भाई मलादा मैं कि मैं भटकता हूँ तेरे प्यारे में पागल की तरह मैं भटकता हूँ तेरे प्यारे में पागल की तरह मैं भटकता हूँ तेरे प्यारे में पागल की तरह अपनी आखों में लगा ले मुझे का जल की तरह अपनी आखों में लगाने मुझे का जल की तरह अग कैसे दीदार करो कैसे दीदार करो रुख से हटा ले जुल पेश करता हूँ अगली सबसे और ये जो आगे बैठे हैं आप मोबाइल में बाद में सुन लिजेगा मेरे मुझे भाई बैठे हैं मुटिया वाले ये लगा देंगे यूटूब पर आप बादे भी देख लेकिन जो जिम्मेदारी है फिलाल देख जी पेश करता हूँ जी पेश करेंगे कैसे दीधार करो दीधार करो ये जो रुख से अटाले जुल पे ये जो रुख सारे लहराती है बादल की तरह अर्वा बाबाबा जिंदा बाद यह बादल की तरह बादल की तरह मैं भटकता हूँ तेरे प्यार में पागल की तरह अजीज इतना ही रखो के दिल समल जाए या विपना बिना चाहो के दम निकल जाए उन्हें दम लेनी जी जिएगा उसके बाद यकिनन उनकी नाग में हम दम करेंगे मगर मुंतद्मिन की फर्माईश पर सामें की फर्माईश पर मैं दोबारा गुदारिश करूँगा शाह खाली साब से कि कुछ शेरा और अच्छे थे मैं पिले मुशारा में पेश करके हक अदा कर देंगे बहुत शुक्रिया दोस्तों एक गजल का हुक्म हुआ है मैं उसका मतल़ स्रीप पढ़ देता हूं मुलादा करें फिर उसके बाद मैं अपनी मर्जी से गजल पढ़ना चाहता हूं क्या गीत गीत पांच शायरा का इंतखाब किया है लियाज भाई ने आप उनसे कहिएगा वो गीत पढ़ेंगी बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि गीत दोस्तों औरत की जबाने मर्द की जबान ही नहीं आप मर्द इसे गजल थुनिये क्या बात है जो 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 शेर मैंने प मैं रुलाना मुश्किल हो जाएं हसाना मुश्किल हो जाएं कमजोर मत पढ़िएगा कहीं से पेश करता हूं लादा मैं रुलाना रुलाना मुश्किल हो जाएं हताना मुश्किल हो जाएं रुलाना मुश्किल हो जाएं अब ऐसा रूठना रूठना भी रूलाना मुश्किल हो जाए हसाना मुश्किल हो जाए कभी आँखे बताती है कभी दिल बोल देता है कभी आँखे बताती है कभी दिल बोल देता है कभी आँखे बताती है कभी आँखें बताती है कभी दिल बोल देता है कभी आँखें बताती है कभी आँखें बताती है कभी दिल बोल देता है मुहाबत चीज़ें ऐसी छुपाना मुश्किल हो जाए मुहाबत चीज़ें ऐसी छुपाना मुश्किल हो जाए रुलाना मुश्किल हो जाए हसाना मुश्किल हो जाए गफलत में सो रहे थे तो उठकते कहां से हम गफलत में सो रहे थे तो उठकते कहां से हम पेश करता हूँ सुनिएगा दोस्तों आपने अब तक शायरी की हिफाज़त की है तो मेरा यकीन है आप इस मतले में शरीक होंगे गफलत में सो रहे थे तो उठकते कहां से हम रहे कर करीब दूर हुए हैं अजां से हम गफलत में सो रहें गफलत में सो रहे थे गफलत में सो रहे थे तो उठते कहां से हम रहकर करीब दोर हुए है अजां से हम रहकर करीब दोर हुए है अजां से हम अब फैसल भाई हुसने मतला पे रहकर करीब दूर हुए लफजों की लफजों की जंग जीत के एहले जहां से हम के लफजों की लफजों की जंग जीत के एहले जहां से हम लमों में मात खा गए के बेजबा से हम लमों में मात खा गए के बेजबा से हम दोस्तों जब कोई दो तवारी एक शेर में हो जाए तो एक रुछानी खुशी महसूस होती है मैं एक शेर पेश करता हूँ हजरत मुसा अले सलाम हजरत इबराहीम अले सलाम को आप तस्रूर में रखें एक शेर पेश करता हूँ अगर शेर जोड़ दे आपको तो मेरा यकीन है आप मुझे दौाओं से नमाजेंगे के लफजों की जंग जीत के के दरीया दरीया ने रास्ता दिया शोले बने हैं पूर एक दफ़ा तालिया बजा कर मेरा होसला बढ़ा है अब के दरीया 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 ने रास्ता दिया दरीया ने रास्ता दिया शोले बने हैं पोर अलाग का करम है के गुजरे चाहां से हम अलाग का बावबावबाव बहुत अचे हम दरीया ने रासता दिया दरीया ने रासता दिया शोले बने हैं पूर अल्लाग का करम है के गुजरे जहां से हम दोस्तों आज की साइंस और एक शेर मैं पेश करता हूँ बतो रहे खास फुलादा हमाय है के अपनी अपनी खला नवरे दी पे तुम फखर मत करो पहुचिएगा इंशालला ये शेर भी आपको मज़ा देगा मुलादा हमाय है के अपनी अपनी खला नवरे दी पे तुम अपनी खला नवरे दी पे तुम फखर मत करो लोटे है पल में करे के सफर लामकासे हम लोटे हम। बेशक बाबाबाबाबाबाबाबाबाब ये अपनी खला नवरे दी पे तुम फखर मत करो लोटे हैं पल में करें के सफर ला मकां से हम रखते हैं रखते हैं अपने कल्ब में जुरत की धालबी नौजवानों सदके जाओं आपकी मुहपत पर लाहज़ा आप माय के लफ़तों की जंग जी अपनी अपनी खला नवरे दिपे तुम फखर मत करो रखते हैं अपने कल्ब में जुरत की धालबी मत सोचिये की डरते हैं ती रोका मा से हम मत सोचिये की डरते हैं ती रोका मा से हम मत सोचिये की डरते हैं ती रोका मा से हम मत सोचिये की डरते हैं खालिद तमाम जिसम से खालिद तमाम जिसम से खालिद तमाम जिसम से रिश्टा है दरते हैं खालिद तमाम जिसम से ने कहां से हम कैसे बताएं तो उते हैं कितनी